असलामुलेकूम आज मैं बनाऊंगी मटन पाया की रेसिपी हम इन पायों में रंग बिरंगे मसालों को एट करके बहुत ही मज़िदार ग्रीन मटन पाया तयार करेंगे तो चली बनाना शुरू करते हैं अगर आप मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज मेरे च अगरा होते हैं वो निकल जाते हैं और पाया अच्छी तरह से साफ हो जाता है तो यह मैंने साफ करके रख लिया है तो हम इसे एक प्रेशर कूकर में ट्रांसफर कर लेंगे अब चाहे तो कोई भी बरतन में भी इसे बना सकते हैं पर उसमें टाइम जादा लगेगा तो हम प्रेशर कूकर में पायों को उबालेंगे तो इसमें तीन गिलास के करीब हम इसमें पानी आइट करेंगे आप पानी कम जादा कर सकते हैं हम इसमें डालेंगे दो प्याज कटी हुई अद्रक लसुन का पेस्ट टू टेबल स्पून हम इसमें डाल रहे हैं हम डालेंगे एक दाल चीनी का दुकड़ा वन टी स्पून काली मिर्च दो तेज पत्ता छे से साथ लॉंग खड़े मस्याले एट कर दिये तो वन टी स्पून हम इसमें कूकिंग ओयल एट करेंगे ताकि जो पाया बॉयल हो तो फिर वो बाहर ना आए नमक अपने जाएगी किसाब सैट करना है हल्दी पॉडर वन टी स्पून और इन पायों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम कूकर की लीड लगा कर इसे 15-20 मिनिट हम लो फ्लेम में उबा लेंगे आए चे कर लेते हैं हमारा पाया अच्छे से गल चुका है यह देखें तो चले हम इसका मसाला रेडी करते हैं तो सबसे पहले हम पायों की जो यखनी है हम इसे अलग कर लेंगे और पाया अलग कर लेंगे यह यखनी है पाया की और यह पाया हमने पीसिस को अलग कर लिया है हमारा पाया फेडी हो चुका है तो हम इसका मसाला तयार कर लेते हैं मसाला तयार करने के लिए हमने यहाँ पर दो प्याजें उसका पेस्ट लिया है grinder में पेस्ट बना लिया है फ्रेश धन्या एक कफ यहाँ पर तकरीबन मैंने प्लेन दही लिया है दस हर 그걸 जिसका मैंने paste बना लिया है 2 spoons, मैदा लस्न पेस्ट 1 teaspoon यहां पे उक्ष मसाले पॉडर है Scotts, 1 teaspoon हंदी पॉडर 1 teaspoon धनिया पॉडर 2 tablespoon soft spor", 1 teaspoon जीरा पॉडर 1 teaspoon नमक अपने जाय की चिसाब से गरम मसाला 1 teaspoon तो चलिए हम इसे भून लेते हैं हमने यहाँ पर टू टेबल स्पून कूपूँ आट किया है सब्सक्राइब हम इसमें पेस्ट डाल देंगे प्यास का और इसे अच्छे से भून लेंगे ताकि इसका जो कच्छा पन है वो निकल जाए हम इसमें डालेंगे लस्टन का पेस्ट हरी मेज पेस्ट और इसे अच्छे से दो मिनिट भून लेंगे अब बाकि जो मसाला पॉडर है सब हम इसमें आट कर रहे हैं इसे भी अच्छे से भून लेंगे हम इसमें डाल रहे हैं दही और इसे चलाते रहेंगे स्टैर करते रहेंगे मसाला अच्छे से भुन चुके हैं तो हम इसमें पाया एट कर देंगे पाया की जो पीसे हैं हम इसमें मिला दे रहे हैं अब पाया की जो यकनी है वो हम इसमें मिला दे रहे हैं और इसे लो फ्लेम में दो मिनिट अच्छे से पका लेंगे ये दीके पक चुका है तो हम इसमें मैदा एड़ करेंगे मैदा हमें directly नहीं मिलाना है थोड़ा-थोड़ा करके हम मैदा एड़ करेंगे और इसे stare करते रहेंगे चलाते रहेंगे ताकर इसमें लंस ना पड़ें बिल्कुल भी मैं दाइड करने के बाद मैंने इसे 2-3 मिनिट लो फ्लेम में अच्छे से पका लिया है ये काफी हद तक अच्छे से पक चुका है पाया भी गला हुआ है तो हमें इसे ज्यादा नहीं पकाना है हम इसे हरा धनिया से गानिश कर लेंगे धनिया का टेस्ट बहुत ही अच्छा था पाया में तो इसे गर्म गर्म सर्फ कर लेते हैं हम इसे नान के साथ या फिर चपाती के साथ सर्फ करेंगे बहुत ही टेस्टी बहुत ही मज़िदार होती ही ये रेसिपी आप इस recipe को ज़रूर बनाए अपने family friend के साथ इस recipe को ज़रूर शेर करें आपका मेरा वीडियो कैसा लगता है अपना feedback दें इसी तरीके से अच्छा बनाए अच्छा खाए मिलते हैं next वीडियो में नई recipe के साथ तब तक लिए अल्ला हाफीज टेक केर बाई बाई